हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं CS ANOOP JAIN। और लोग कहते हैं कि 80 मार्क्स 70 मार्क्स सिर्फ प्रैक्टिकल पेपर में आते हैं, एमसीक्यू पेपर में आते हैं, थ्योरी पेपर में और DRAFTING जैसे पेपर में तो 80 मार्क्स लाना इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं दोस्तों कि one of my students score 81 marks और उसकी आंसर शीट मैं लेकर आया हूं आपके लिए। बड़े सारे स्टूडेंट की रिक्वेस्ट भी आ रही थी कि प्लीज सर आंसर शीट बता दिखाइए जिसके 81 मार्क्स आए हैं, और ये बताइए कि उन, उन्होंने कैसा आंसर लिखा है, कैसे आंसर लिखा है। एंड that is उनकी शीट, आंसर शीट uh, मेरे पास आ गई है और uh, उन्होंने मेरे को आंसर शीट भेजी है, दैट इज़ मधुर, और वो आंसर शीट हम लोग आज एनालाइज करने वाले हैं। और इस आंसर शीट के बेसिस के ऊपर मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हर एग्जाम में लिखने के लिए आपको क्या याद रखने हैं। कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स मैं आपको देने वाला हूं on the basis of this answer sheet. Are you getting this? तो ये और आप देखेंगे कि क्या आंसर उन्होंने लिखे हैं, मधुर ने कैसे आंसर लिखे हैं और DRAFTING में 81 मार्क्स कैसे आए हैं। Are you getting? और I am telling you 81 marks drafting में लाना is it is something beyond, it is something beyond. और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया <clears throat> बच्चे ने, और इसी के बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे DRAFTING अपीयरेंस एंड प्लीडिंग कि इसके अंदर 81 मार्क्स आए कैसे हैं। तो बड़े ध्यान से देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप भी स्कोर करना चाहते हैं तो जो मैं टिप्स देने वाला हूं, जो हम अपनी क्लासेस में शेयर करते हैं टिप्स, वही आपके साथ शेयर करूंगा और आपको समझ में आएगा क्या करना है। Is it okay? तो लास्ट तक ध्यान से वीडियो को देखिएगा और देखिएगा बहुत सारी चीज आपको शायद इस, इस पेपर के अंदर, इस आंसर शीट से आपको समझ में आए। ठीक है, चलो सो, दस दोस्तों स्टार्ट करते हैं। <clears throat> सबसे पहले आप देखिए ध्यान से, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो दैट इज 6 क्वेश्चन है और स्टूडेंट ने 6 के 6 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं। तो पहली टिप तो सबके लिए यही है, याद रखिएगा, अगर आप चाहते हैं कि पेपर में एग्जेम्पशन आ जाए, कोई भी स्टूडेंट अगर चाहता है ना पेपर में एग्जेम्पशन आ जाए, तो ऑलवेज पहला रूल है, और मैं हमेशा हर बच्चे को सिखाता हूं, पहला पहला रूल है कि आपको अटेम्प्ट सारे क्वेश्चन करने हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। अगर आप पेपर ही एक बात बताओ 70-80 नंबर का अटेम्प्ट करोगे तो आप, आप कैसे, आप मुझे बताओ 40-50 नंबर के ऊपर कभी पहुंच ही नहीं पाओगे। सोचने वाली बात है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो पहला रूल ये थंब रूल है, आपको हमेशा कोशिश करनी है 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करना ही करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो यहाँ पे भी हमें यही देखने को मिल रहा है कि एक बच्चे ने, that is यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि सारा का सारा पेपर अटेम्प्ट किया है, that is given question 1, question 2, question 3, question 4, question 5, question 6, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं and he scored 81 marks. Are getting this? तो ये याद रखिएगा, कई बार बच्चा बोलता है यार सर एक बार बताएं कि वो सारे क्वेश्चन हमसे अटेम्प्ट किए नहीं गए, तो या कोशिश करनी है, मैं कह रहा हूं कोशिश करनी है। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं भी आता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इतना आपने मेहनत करी है, पढ़ा है, कुछ ना कुछ तो आता होगा, तो छोड़ के मत आओ यार, लिख कर आओ कुछ ना कुछ। क्वेश्चन छोड़ने से कोई फायदा नहीं होगा। मेरी बात समझ में आ रही है? कुछ ना कुछ लिख कर आओगे, 5 नंबर का क्वेश्चन आप सोच के देखो, मैं आपको ऐसे दुनिया भर के पेपर आंसर शीट ला के दिखा दूंगा, आप देख लेना, मेरी बात सुन लो ध्यान से सारे के सारे। कई बार ऐसा होता है आपको कोई आंसर नहीं भी आता, लेकिन थोड़ा बहुत आपकी नॉलेज है, आपने लिख दिया, 5 नंबर में से एग्जामिनर ने 1 नंबर दे दिया।
एक नंबर दे दिया दोस्तों, एक नंबर। आप मुझे बताओ उस एक नंबर की वैल्यू समझ में आ रही है क्या? बताओ उस एक नंबर से आप पास हो जाए और छोड़ देते वो एक नंबर नहीं आता, तो क्यों छोड़ रहे हो यार? जब आपने मेहनत करी है तो कुछ ना कुछ तो आता ही होगा। पूरा आंसर नहीं आता भाई, कुछ तो आता है, एक लाइन तो लिख दे। अबे दो चार पांच कुछ तो लिखो यार, कुछ तो लिखो, आंसर छोड़ना नहीं है। और जो जो कम आता है, और सबसे एक, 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 एक थंब रूल, अब सुनते रहो जल्दी से, अभी मैंने आंसर शीट एनालाइज करना स्टार्ट भी नहीं किया, दो चीजें बता रहा हूं। सबसे पहले छह के छह आंसर अटेम्प्ट करने हैं, छह के छह क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, लिखने सारे हैं। और सबसे बेस्ट आंसर जो आता है वो सबसे पहले लिखें, और सबसे लास्ट में वो लिखें जो आपको सबसे कम आता है। अरे आर यू गेटिंग? फ्रीक्वेंसी कैसे मेंटेन करनी है, मतलब ऑर्डर कैसे मेंटेन करना है। सबसे पहले क्या लिखें, जो आपको बेस्ट आंसर आता है वो लिखें, और सबसे जो आपको बिल्कुल कम आता है वो सबसे लास्ट में लिखें। It's it is called human behaviour. मेरी बात समझना, it is a human behaviour. और वो कहते हैं ना, first impression is a last impression, ये सच में काम होता है। ह्यूमन बिहेवियर काम करता है यहाँ पे, ह्यूमन साइकोलॉजी काम करती है। जब आपका आंसर, पहला आंसर, दूसरा आंसर बड़ा शानदार होगा तो एग्जामिनर के दिमाग में आ जाता है भाई बच्चा अच्छा लिख रहा है, अच्छे आंसर लिख रहा है, तो डेफिनेटली वो वो साइकोलॉजिकल उसके ऊपर प्रेशर आ जाता है, वो कहीं ना कहीं वो नंबर एक्स्ट्रा मिल ही जाते हैं उस आंसर के अंदर भी जो आंसर आपने पूरा सही नहीं लिखा। समझ में आ रहा है आपको? It happens always. मैं बता रहा हूं, अगर मैं भी चेक करूं और आप भी चेक करोगे, इट हैपन्स। पहले दो तीन आंसर अगर अच्छे होंगे ना तो उसी के हिसाब से वो थोड़े थोड़े एक्स्ट्रा मार्क्स मिलने स्टार्ट हो जाते हैं उस उस, उस आंसर में भी जहां पे आपने पूरा सही से नहीं भी लिखा। It is a human psychology, मैं आपको बता रहा हूं, इट हैपन्स ऑलवेज। तो दो चीजें याद रखें, सबसे दो इंपॉर्टेंट रूल हैं सर पेपर पास करने के। सबसे 100% पेपर अटेम्प्ट करें, दूसरा सबसे बेस्ट आंसर जो आता है वो पहला लिखे, सबसे कम जो आंसर आता है वो सबसे लास्ट लिखे, और वो ऐसे ही फ्रीक्वेंसी मेंटेन करे, ऐसे ही ऑर्डर मेंटेन करे। जो सबसे अच्छा आता है नंबर वन पे, उससे कम टू थ्री फोर, इसी तरीके से आप लिखते चले जाएं। अब देखो मैजिक हो जाएगा, magical, that is a magical two rules. Are you getting this? Paper में कैसे लिखना है। चलो सर अब अब बढ़ते आगे, ध्यान से सुनिएगा, इसने इन्होंने मधुर ने कैसे लिखा है देखिए। अब ये आंसर शीट स्टार्ट हो गई है इनकी, ठीक है जी। अब देखो इन्होंने वन ए से स्टार्ट किया, मतलब पहला क्वेश्चन आंसर वन ए। जरूरी नहीं है आप वन ए से स्टार्ट करो, अगर आपको आता है वन से स्टार्ट कर दो, नहीं आता तो सेकंड से स्टार्ट, जो सा बेस्ट आंसर आता है वो लिखो। मधुर को आता होगा उसने वन से स्टार्ट किया, इसमें कोई गलत नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट काम है, बिल्कुल परफेक्ट काम है। अब आप गौर से देखिएगा, मैं जो आपको बताने जा रहा हूं ध्यान से देखिएगा, छोटी छोटी चीजें बता रहा हूं मैं, यहां पे आपको आंसर नहीं पढ़वा रहा, मैं आपको यहां पे आंसर नहीं पढ़ा रहा, मैं यहां पे आपको समझा रहा हूं कि वो छोटी छोटी बारीकियां जो आपको याद रखनी है। अच्छा, ये आंसर शीट भले ही किसकी है, DRAFTING की, लेकिन ये हर पेपर के लिए यूजफुल है। मेरी बात समझ में आ रही है? It is useful for all the papers. Are you getting what I am saying? Now अब सुनिएगा, पहला आंसर इसने लिखा वन ए और सेक्रेटरी स्टैंडर्ड के ऊपर क्वेश्चन आया, तो इन्होंने ध्यान से देखिएगा क्या लिखा हुआ है, that is सेक्रेटरी स्टैंडर्ड टू के ऊपर क्वेश्चन आया है, और सेक्रेटरी स्टैंडर्ड टू किसके लिए आप मुझे बताओ? It is for the general meeting. आप देखो इसने सेक्रेटरी स्टैंडर्ड लिखा है और पूरा अंडरलाइन किया है। This is called presentation skill. यानी जब भी आप हेडिंग लिखो, जब भी आप क्या लिखो, हेडिंग लिखो, तो उसको अंडरलाइन जरूर करें। आप मुझे बताओ क्या इसने मधुर ने सारी लाइन अंडरलाइन की है नहीं की है, और जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं देखो उसको भी उसने क्या किया हुआ है, अंडरलाइन किया हुआ है। आप देखिए जरा, उसको भी क्या किया हुआ है, अंडरलाइन किया हुआ है। मेरी बात समझ में आ रही है? और देखो कितना सही प्रेजेंटेशन किया हुआ है। यानी तीन बातें हो गई, पेपर नंबर पहले पूरा पेपर अटेंड करो, दूसरा ऑर्डर के अंदर जो सबसे बेस्ट आता है सबसे पहले वो आंसर लिखो और फिर उस ऑर्डर को फॉलो करो। तीसरा, जब आप आंसर लिखें तो याद रखिएगा अंडरलाइन जरूर करें हेडिंग्स को, और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रोविजन है उसको भी क्या कर सकते हैं आप, अंडरलाइन कर सकते हैं। Is it okay with you? तो आप देखो कितना शानदार लिखा हुआ है। And see the language, see the language. आप अगर लैंग्वेज पढ़ना चाहते हो, ये जो लैंग्वेज, क्योंकि अब यहाँ पे हम वो लैंग्वेज तो नहीं पढ़ेंगे, इतना बड़ा पेपर है। अगर आप लैंग्वेज पढ़ना चाहते हो तो डेफिनेटली ANWER SHEET मैं अपने telegram channel पे CS ANOOP JAIN शेयर कर दूंगा, तो देख लेना वहां पे। तो that is a secretary standard and that is, देखो कितना शानदार लिखा है। Secretary standard are the standard issued by the ICSI for the regulating the conduct of the following meetings, AGM, AGM, class meeting, और उसके बाद देखो उसने point one, point two, that is a, that is a beautiful language is written over there. अच्छा, ये लैंग्वेज आप ये याद रखिएगा बुक की लैंग्वेज नहीं है, थोड़ी थोड़ी बुक की लैंग्वेज भी है और थोड़ा थोड़ा वही है जो हमने पढ़ाया हुआ है। एंड कैन वी से आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो। प्रोविजन अगर सही है तो आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मेरी बात समझ में आ रही है? आपको कुछ रट्टे मारने की जरूरत नहीं है और रट्टे मार के लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आपको नॉलेज है तो आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, you get the marks. Are you getting this point? तो ये दिमाग से निकाल दो यार। एक बात बताओ, इतनी मोटी मोटी किताबें, कोई एक पेपर है क्या? इतने इतने पेपर हैं आपके, नौ नौ पेपर हैं फाइनल में, एग्जीक्यूटिव में आठ आठ पेपर है। मैं पूछना चाहता हूं आपसे, इतनी मोटी मोटी किताबें तुम रट्टे कैसे मार लोगे? पॉसिबल ही नहीं है। एक ह्यूमन बीइंग के लिए पॉसिबल तो है नहीं। तुम अगर दैट uh, इज तुम्हारे पास कोई सुपर नेचुरल पावर है फिर बात अलग है। Are you getting this? तो कैन वी से कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट है। तो देखिए आप, आप खुद देखिए, आप खुद देखिए जरा। तो देखो कितना शानदार लिखा हुआ है, हेडिंग लिखी अगले ने और उसके बाद देखो पूरा पूरा answer, fantastic, I am telling you, fantastic writing by Madhur, fantastic Madhur. और ये देखो पूरा पूरा लिखा है और देखो पा, पांच नंबर मिल गए। तो that is something fantastic written over there. आप मुझे बताओ कोई कमी लग रही है आंसर के अंदर? कितना बढ़िया लिखा है। और उसने क्या किया है? अबे बढ़िया क्या किया है मुझे बताओ। अगले ने हेडिंग दी है, हेडिंग को अंडरलाइन किया है। देखो प्रेजेंटेशन कितनी अच्छी लग रही है पेपर की। देख रहे हो आप मेरी बात, समझ रहे हो मैं, मैं क्या कह रहा हूं? तो that is a wonderful answer that is given. Now उसके बाद देखिएगा दूसरा, दैट इज वन बी, यहां पे आ गया complaint and first information report के ऊपर डिफरेंस है। और इसने डिफरेंस आप देखो जरा ध्यान से टी में लिखा है, यानी एक पॉइंट और याद कर लो, एक पॉइंट और याद कर लो, ध्यान से सुन लो, एक पॉइंट बेटा और याद कर लो। और वो एक पॉइंट क्या याद करना है कि डिफरेंस अगर आ जाए, क्या आ जाए, डिफरेंस अगर आ जाए, क्या आ जाए, डिफरेंस अगर आ जाए तो कोशिश करो उसको टी में लिखने की, उसे कोशिश करो टी में लिखने की। एक चीज सुनना ध्यान से प्लीज, ध्यान से सुनना जरा मेरी बात, मैं कुछ लिखवा रहा जा रहा हूं, लिखवाने जा रहा हूं। इंपॉर्टेंट टिप्स, एनालिसिस तो करेंगे करेंगे, लेकिन बेटा साथ के साथ आप कुछ फायदे की बात भी कर लो। सबसे पहले पहली टिप क्या है, जब भी पेपर अटेम्प्ट करे सबसे पहली टिप क्या है, try to attempt, try to attempt 100% paper. अब मैं इस पेपर के हिसाब से आपको बताने जाऊंगा, 100% पेपर आप अटेम्प्ट करें। दूसरा पॉइंट बोलो जल्दी से, दूसरा पॉइंट बोलो, जो सबसे बेस्ट आंसर आपको आता है, वो बेस्ट आंसर जो आता है आपको ना, वो सबसे पहले लिखना है, फर्स्ट। तीसरा मुझे बताओ, तीसरा क्या है, जो भी आप हेडिंग लिखोगे, जो भी बेटा आप हेडिंग लिखोगे उसको आपको क्या करना है, अंडरलाइन करना है, अंडरलाइन करना है। That is a presentation, that is very very important, that is heading आपको क्या करनी है, अंडरलाइन करनी है। Point number four, point number four, आप मुझे बताओ जितने भी डिफरेंस वाले पॉइंट है, जितने भी बेटा डिफरेंस बिटवीन वाले पॉइंट है, उसको आप टी में लिखने की कोशिश करो, टी फॉर्म में। टी फॉर्मेट मतलब क्या होता है मुझे बताओ जरा। टी फॉर्मेट मतलब ये, आर यू गेटिंग, यहां पे और यहां पे टी फॉर्मेट लिखने की कोशिश करें। आर यू गेटिंग दिस? तो मतलब अभी आंसर एक देखा है लेकिन कितने सारे पॉइंट निकल गए हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। ये नोट कर लेना चुप करके, समझ में आ रही है बात? आपको एग्जाम में मैं देखा बता रहा हूं, मैजिक होगा, जादू होगा, आपके मार्क्स देखना कितने जबरदस्त आएंगे। मुझे बताओ मेरी बात समझ में आ रही नहीं आ रही है? आ रही नहीं आ रही है? नाउ अब मेरा सवाल आपसे ये, आगे बढ़ते हैं। अब एक चीज और ध्यान से नोट करने वाली बात है भाई, दूसरे क्वेश्चन के अंदर ध्यान से अगर आप देखेंगे, अगले ने सेक्शन लिखे हैं और आप देखो अंडरलाइन देखो किस तरीके से किया हुआ है, हर जगह आप देखो अंडरलाइन कैसे किया हुआ है, देखो कितना अच्छा लग रहा है, कोई काटा पीटी नहीं है, कोई स्क्रिबलिंग नहीं है, कुछ you know कुछ कुछ कटिंग वटिंग नहीं है, नीट एंड क्लीन पेपर एकदम। कैन वी से यहां पर, और सबसे इंपॉर्टेंट आप देखो टी फॉर्म में लिखा है, अगर टी फॉर्म में नहीं आता तो आप टेबलर टी फॉर्म में नहीं आता तो पैराग्राफ फॉर्म में भी लिख सकते हो, लेकिन पहले कोशिश करनी है टी फॉर्म में। प्लस अब आप देखो मैंने ये पूरा पेपर एनालाइज किया और मैंने देखा इसने हर जगह सेक्शन जरूर कोट किए हैं, सेक्शन 2D, सेक्शन 154। तो कैन वी से एक चीज और समझ में आ गई, हाँ जी, कोट द रेलिवेंट सेक्शन, जहां जहां आपको याद हो कोट द रेलिवेंट सेक्शन। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, भूल से भी भूल मत कर देना बेटा, रॉन्ग सेक्शन कभी कोट मत कर देना। नहीं आता तो बेटर है कोट ही मत करो, लेकिन भूल से भी गलत सेक्शन आप प्लीज कोट मत कर देना, नहीं तो it is like a death. मुझे बताओ क्या ये डिफरेंस समझ में आ रहा है? और देखो कितना, और एक और डिफरेंस, एक और पॉइंट मैं यहां पे ऐड करना चाहता हूं, लिखिएगा कोई कटिंग ना हो पेपर में, लेस कटिंग, are getting, less cutting होनी चाहिए, कटिंग होनी नहीं चाहिए पेपर के अंदर। That is again very very important thing that is given over there. Are you getting this? आप समझ रहे हो, जरा जरा सी बारीकियां आपके मार्क्स कितने बढ़ा सकती है। और आप देखिएगा दैट इज समथिंग। अच्छा, जो ये language again I would say, क्या रट्टे मारने की जरूरत है? आंसर इज नो। कॉन्सेप्ट आता है और आप अगर बुक की लैंग्वेज को एक बार रीड भी कर लेंगे तो वो दिमाग में थोड़ी थोड़ी लैंग्वेज बैठ जाएगी, थोड़ी बुक की लैंग्वेज थोड़ा आप अपना बना के लिख सकते हैं, that is more than sufficient. और ऐसे ही इस पेपर में है ये सारा। आपको क्या लग रहा है मधुर ने रट्टे मार के पेपर लिखा हुआ है? Answer is no sir, concept है, नॉलेज है और उसकी खुद की लैंग्वेज है, थोड़े से बुक का रेफरेंस है।
तो दैट इज समथिंग। और देखो मार्क्स पूरे पूरे मिले हुए हैं। आगे बढ़ते हैं। फिर पेपर के अंदर डीड होती है, पेपर के अंदर DRAFTING के पेपर में तो डीड बनाने के लिए आती है, DRAFTING बनाने के आती है। तो याद रखना DRAFTING के पेपर में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, DRAFTING के पेपर में याद रखिएगा पॉइंट सेवन। अच्छा, जो ये छह टिप है ये सारे पेपर के लिए, जो ये मैंने पहली छह टिप्स बताई हैं ये सारे पेपर के लिए हैं। The first six tips for all the papers, for all the papers. ये बेटा छह टिप्स जो हैं सारे पेपर के लिए, लेकिन सातवीं जो टिप है specially for the drafting paper, specially बेटा फॉर द DRAFTING पेपर। और वो टिप ये है मेरे बच्चों, ध्यान से सुन लेना जरा। वो बेटा टिप ये है, DRAFTING पेपर में जब भी तुम ड्राफ्ट बनाओगे, जब भी क्या बनाओगे ड्राफ्ट, तो बेटा फॉर्मेट बिल्कुल सही होना चाहिए। फॉर्मेट शुड रिमेन्स गुड। अगर फॉर्मेट सही नहीं होगा तो फिर गड़बड़ होगी। और आप अगर देखें जो हम लोग क्लास में सिखाते हैं एज इट इज फॉर्मेट बिल्कुल शानदार बनाया हुआ है। This deed is made between so and so and so and so, और उसके बाद देखो वो रिसाइटल है, whereas, whereas and now this deed witness as follows. तो वो पूरा फॉर्मेट सेम अच्छे तरीके से फॉर्मेट आना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आप भी फॉर्मेट आपको सीख लें कि DRAFTING के अंदर कि कैसे फॉर्मेट बनाने हैं, तो बहुत जल्द हमारे यूट्यूब चैनल पे हम लोग रिवीजन सीरीज लेकर आने जा रहे हैं, CS एग्जीक्यूटिव, CS Professional, और आपकी बार कुछ धमाका करने वाला हूं सीरीज के साथ, इसको जरूर देखिएगा। एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इतना शानदार कंटेंट मैं आपको बता रहा हूं, इंडिया की the most detailed revision class, the India की मोस्ट डिटेल्ड रिवीजन क्लास आने वाली है on my YouTube channel CS Anoop Jain. And I am telling you, आप लोग जब देखेंगे तो हिल जाएंगे कि ऐसा भी कंटेंट हो सकता है। You will witness that. Anyways, आप मुझे बताओ क्या फॉर्मेट समझ में आ रहा है? और अगर ये फॉर्मेट DRAFTING का जो बच्चे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, जिन बच्चों के पास गाइडेंस नहीं है, तो सर कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, हम इतना शानदार कंटेंट लेकर आएंगे, सारे फॉर्मेट मैं आपको खुद ही बनाना सिखा दूंगा, टेंशन मत लीजिए। सारा फॉर्मेट, तो फॉर्मेट बिल्कुल सही होना चाहिए। उसके बाद देखो वो किस तरीके से इन्होंने पूरे पॉइंट्स डाले हुए हैं, जैसा हम क्लास में सिखाते हैं वो सारे के सारे पॉइंट डालने हैं। एंड दैट इज वो लास्ट में अगर आप देखेंगे इन विटनेस फियर ऑफ वो सिग्नेचर करते हैं, ये सिग्नेचर करने हैं और सिग्नेचर इस साइड पार्टीज के आ जाते हैं, इस साइड विटनेस के आ जाते हैं। यस, तो that is given over there. तो इस तरीके से आप डीड बनाएंगे। अच्छा, उसके बाद आप देखो एक one D, that is as per the civil procedure code 1908। अब है ना ये अपील का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है ये बेटा? अपील का क्वेश्चन आ गया, बड़े ध्यान से देखो जरा, किसका क्वेश्चन आ गया? अपील का। अगर आप देखेंगे ये अपील का क्वेश्चन आया है तो इसके अंदर ध्यान से देखिएगा कैसे लिखा हुआ है। आप देखो सेक्शन 96, सेक्शन 100, सेक्शन 104, क्या हर जगह बेटा सेक्शन कोट किया हुआ है और हर चीज को क्या अंडरलाइन किया हुआ है, क्या बिल्कुल नीट एंड क्लीन पेपर है। अरे तुम भी चेक करोगे ना, तुम भी मार्क्स देने पे मजबूर हो जाओगे जब सेक्शन कोट आपने किया हुआ है। अब आप बोलोगे <coughs> अब आप बोलोगे सर सेक्शन कैसे कोट करें? भाई मेहनत करो, याद करो, ये कोई बात थोड़ी ना हुई यार। मेहनत नहीं करोगे तो आपके मार्क्स कैसे आएंगे? मेहनत करनी पड़ेगी यार। इस बंदे ने सेक्शन लिखे हैं, आप मुझे बताओ मेहनत करी होगी तभी तो अगले को याद है, तभी तो लिखा है अगले ने।
तो दैट इज हाउ, देखो किस तरीके से हर चीज, article 133 constitution of India, article 134 the constitution of India, appeal के सारे प्रोविजन आप देखिए किस तरीके से, किस शानदार तरीके से लिखा हुआ है। अ फैंटास्टिक आंसर। और आई एम टेलिंग यू सारी चीजें हमारी करवाई हुई हैं, सारी चीजें हमारी बुक में पूरी लैंग्वेज ऐसे दी हुई है। एंड डेफिनेटली दैट इज आपके सामने है, that is given over there. Anyways समझ में आ रहा है आपको? और फिर अगेन दैट इज अब ये एक दैट इज हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन जा रही है एंड आप देखो दैट इज पिटीशन जा रही है, वो पिटीशन का again I would say format सही होना चाहिए। और जो मेरे स्टूडेंट्स हैं <coughs> और जो मेरे इवन यूट्यूब स्टूडेंट्स हैं उनको पता है कि ये सारे ड्राफ्ट और ये जो सारे ड्राफ्ट्स हैं ना हमारे स्टूडेंट के तो टिप्स पे होते हैं। अरे गेटिंग, उनको सोचने की जरूरत नहीं होती ड्राफ्ट के लिए। आई एम टेलिंग यू, उनको आप रात को 12 बजे उठा के ड्राफ्ट दोगे वो आंखें बंद करके ड्राफ्ट कर देंगे। ये सारे फॉर्मेट बच्चों को इतनी प्रैक्टिस करवा रखी है हम लोगों ने, तो डेफिनेटली वो फॉर्मेट बिल्कुल सही होना चाहिए। उसके बाद लैंग्वेज बिल्कुल सही है एंड आपके सामने है दैट इज समथिंग, देखो और बिल्कुल परफेक्ट लिखा हुआ है, that is given over there. And आप देखिएगा दैट इज सब कुछ बिल्कुल सही लिखा हुआ है, तो इसलिए आपको मार्क्स मिले हुए हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आपको? तो वो अगर आप देखेंगे दैट इज वो सारी की सारी डीड इसी तरीके से दे रखी है। तो ये चीज कुछ नोट करने वाली बात है आपके सामने। और ये शीट अगर आप पूरी पढ़ना चाहते हो तो अगेन telegram channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसकी ये शीट आपको मिल जाएगी। और मैं बाकी आंसर शीट भी मेरे पास जो पड़ी है वो भी शेयर करूंगा, सो दैट आपको देखनी है तो देख लीजिएगा। नाउ उसके बाद एक देखो थ्री ए इसका आंसर वो देखते हैं। अब यहाँ पे the various stages of the criminal trial, क्या क्वेश्चन है? The various stages of the criminal trial. तो उसके अंदर आप देखो कितना शानदार, देखो पूरा किस तरीके से। अच्छा ये डब्बे बनाने की भी जरूरत नहीं है, वैसे तो देखने में ये अच्छा लग रहा है, लेकिन अगर आप अंडरलाइन कर देंगे, one line underline is enough, लेकिन यस बनाया तो अच्छा लग रहा है। तो देखो फर्स्ट इन्फॉर, कई बच्चे बड़ा कैजुअल रहते हैं, हेडिंग लिखी आगे लिख दिया, अबे भाई थोड़ा सजा भी दे उसे, क्या आफत आ गई, अंडरलाइन तो कर दे, देखने में आसानी रहेगी। आप देखो हर पॉइंट को मधुर ने आप मुझे बताओ किस तरीके से शानदार तरीके से लिखा हुआ है, और क्या पूरी पूरी आप मुझे बताओ सेंटेंस भी पूरे पूरे लिखे हुए हैं, पूरे पूरे लैंग्वेज लिखी हुई है, तो इसीलिए बेटा मार्क्स मिल रहे हैं। आप अगर गौर से देखोगे इसी तरीके से, कई बच्चा क्या करता है सिर्फ ये हेडिंग हेडिंग लिख देता है, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, इन्वेस्टिगेशन, भाई उसको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन भी कर दे अपनी लैंग्वेज में। और हम तो नहीं कह रहे रट्टे मार, अपनी लैंग्वेज में जो आपने पढ़ा हुआ है उसे आप लिख दो। आप मुझे बताओ क्या मेरी बात समझ में आ रही है? आर गेटिंग? तो इसी तरीके से देखो हर जगह उसने जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, जो जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट थे, उसको हर जगह उसने अंडरलाइन किया हुआ है। तो इससे बात एक बात ये भी समझ में आ रही है कि डेफिनेटली जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं तो लिख लीजिएगा। पॉइंट एट, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे समझ में आता है यहाँ पे कि जब आप आंसर लिख रहे हो तो आंसर के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जो भी क्या बेटा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को क्या कर सकते हो, अंडरलाइन। आप उन इंपॉर्टेंट पॉइंट को क्या कर सकते हो, अंडरलाइन। आप देख रहे हो एक पेपर के अंदर कितने सारी चीजें आपको समझ में आ गई हैं। और वो सारे बच्चे, मेरी बात सुन लो, जिसका पेपर रह गया, वो सारे स्टूडेंट बेटा जिसका पेपर रह गया, घबराने वाली बात नहीं है, सारी मेरी गाइडेंस आप लोग फॉलो करें, इसको फॉलो करें और किसी चक्के चक्कर में ना पड़ें। जो हम आपको सिखा रहे हैं, हम बता रहे हैं, इसको फॉलो करें। I am telling you all sorted, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। Are getting this? All sorted.
आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए नाउ, और अब आगे आगे देखते हैं आंसर शीट में, अगला आंसर देख लेते हैं। दैट इज ये थोड़ा सा यू नो दैट ब्लर आ रहा है। और EDI electronic data interchange, that is drafting में हम लोग पढ़ते हैं, तो वो आंसर देखिए, मतलब पूरा मैंने मैंने कह रहा हूँ वही फोकस किया हुआ है कि उसने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को अंडरलाइन किया हुआ है। और देखो एग्जामिनर ने बड़े खुश होकर मार्क्स दिए हुए हैं। टेस्टेटम आप देखिए पूरा उसने दैट इज पूरा का पूरा टेस्टेटम और टेस्टिमोनियम में डिफरेंस होगा, पूरा लिख दिया। अब देखो फिर डिफरेंस आया और उसने कैसे किया डिफरेंस, आप देखो खुद डिफरेंस को कैसे लिखने की कोशिश की, that is again T form में। यही मैंने आपको बताया कि आपको क्या करना है, आपको क्या करना है आप मुझे बताओ, टी फॉर्म में लिखने की कोशिश करनी है। <coughs> बोलो ना यार, समझ में आ रही है बात? तो वो टी फॉर्म में लिखा हुआ है। अगेन अब एक कंटिन्यूइंग गारंटी के ऊपर क्वेश्चन आया, अब देखो आंसर इज सेम, मतलब बिल्कुल से अच्छा आंसर लिखा है। और देखो हर चीज को अंडरलाइन किया हुआ है, काउंटर गारंटी हर चीज को, यूसु, और फिर वो एक मॉर्गेज का क्वेश्चन आया तो यूसुफ्रक्चुरी मॉर्गेज क्या है एंड वो सारी मॉर्गेज बाय कंडीशनल से, और आप अगर आप देखेंगे तो सब लिखा हुआ है। अच्छा उसके बाद एक क्वेश्चन है दैट इज, ये भी मेरी बुक का ही क्वेश्चन आया हुआ है, दैट इज मतलब ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सारा बुक से ही कवर है वैसे तो। रजिस्ट्रेशन अंडर पार्टनरशिप एक्ट, और मेरी बुक के अंदर आंसर है वो सेम टू सेम आप अगर देखेंगे और बिल्कुल अगर अंडरलाइन किया हुआ है प्रॉपर हर चीज को इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है अंडरलाइन किया हुआ है, can be same pattern follow किया है हर आंसर के अंदर। और सबसे तो मार्क्स देखो हर पॉइंट के अंदर बच्चा कहता है मार्क्स नहीं मिलता, सही लिखोगे तो मार्क्स क्यों नहीं मिलेंगे आप मुझे बताओ। तो that is something given over there. तो ये सारी की सारी चीजें आपके सामने है, होपफुली आपको ये बात समझ में आ रही होगी और ये आपको पेपर समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से आपको लिखना है। आपके सामने है। हर पूरे आंसर शीट में मैंने जो नोटिस किया वो सारे के सारे जो भी मैंने आंसर शीट में बेटा नोटिस किया है वो वो इंपॉर्टेंट चीज मैंने आपको बताई है। और कोई बताएगा और देखो कितना शानदार लिखा हुआ है, कितना शानदार लिखा हुआ है, that is you know that the last answer, और बिल्कुल बढ़िया मार्क्स मिले हुए हैं। अच्छा पूरे पेपर में नोट किया कहीं कटिंग दिखी तुम्हें? हाँ जी, कईयों के तो पता ही नहीं चलते, पूरे पूरे शीट काट देते, चल गलत है हटा। <laughs> कईयों की तो कहानी अलग है, मतलब पता पूरे पूरे दो दो पेज काट रखे होते हैं। अबे भाई पहले देख ले, पहले क्वेश्चन पढ़ लो, अच्छे से समझ लो, उसके बाद लिख लेना, इतनी क्या आफत आ रही है। पहले तो लिख दोगे क्वेश्चन बिना पढ़े और फिर काटते फिरोगे। मुझे बताओ पूरे पेपर में कहीं कटिंग दिखी है तुम्हें, ये बता दो। चलो ये पूरे पेपर में तुमने कहीं कटिंग देखी है? थोड़ी बहुत तो चलती है, मैं पूछना चाहता हूं कहीं पे कटिंग दिखी है तो तुम बता दो। आर गेटिंग दिस? तो that is the ultimate analysis of this paper. और मुझे लगता है ये एनालिसिस सिर्फ और सिर्फ ये DRAFTING के पेपर के लिए नहीं है, आपको हर पेपर के अंदर हेल्प करेगी। मैंने आठ पॉइंट बताए हैं, अब बताओ आठ पॉइंट कौन से हैं, एक बार याद कर लो। हंड्रेड परसेंट पेपर बेटा, कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए वहां पे फैल जाओ पेपर के अंदर बेटा, हंड्रेड मार्क्स का पेपर किए बिना उठना नहीं है। कई बच्चे बोलते हैं लेंदी पेपर आया, भाई लेंदी आपके लिए है, बाकी दुनिया जो कर रही है उसके लिए लेंदी नहीं है। ये सब एक्सक्यूज देना बंद कर दो मेरे भाई। हंड्रेड परसेंट पेपर अटेम्प्ट करना है, मेहनत करो, हंड्रेड परसेंट पेपर अटेम्प्ट होते हैं, सबके होते हैं। आर गेटिंग? जिसके वो अस्सी नब्बे नंबर आते हैं वो पेपर अटेम्प्ट करके ही आते हैं। आप मुझे बताओ कोई सत्तर नंबर का पेपर अटेम्प्ट करेगा तो अस्सी तो नहीं आ जाएंगे ना, पेपर सौ नंबर का अटेम्प्ट किया होगा तभी तो इक्यासी आए हैं।
मेरी बात समझ में आ रही है? तो दैट इज बेस्ट आंसर सबसे पहले लिखें और फिर वो ऑर्डर मेंटेन करें। हेडिंग प्लीज लिखें जैसे मैंने दिखाया आपको। डिफरेंस बिटवीन हमेशा टी फॉर्मेट में यूज करें। टी फॉर्मेट नहीं आ रहा है तो पैराग्राफ में लिख सकते हैं। रेलिवेंट सेक्शन जरूर लिखें लेकिन रॉन्ग सेक्शन कभी ना लिखें। लेस कटिंग, कटिंग बिल्कुल ना करें, जितनी कोशिश हो सके कटिंग ना करें। और जो DRAFTING का पेपर है उसमें फॉर्मेट बिल्कुल सही होना चाहिए, द राइट फॉर्मेट। कई लोग तो पता नहीं क्या फॉर्मेट सिखा देते हैं, अर्थ का अनर्थ कर देते हैं, फॉर्मेट ही नहीं पता क्या है। Are you getting this? और that is something that is जो आप, आप आंसर लिखे हो उसके अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप अंडरलाइन करते रहें। Oh my God, what a, what a paper and what is what, what, what are, uh, these are the 8 kind of strategy important tips जो मैंने आपके साथ शेयर करी और आपके सामने ये पेपर है। आई होप आपको ये पेपर के अंदर एनालिसिस करके समझ में आ गया होगा। ये पेपर अगर पूरा चाहिए, आप पूरा पढ़ना चाहते हो कि कैसे कैसे आंसर लिखे हैं, तो आप मेरे telegram channel पे जाइएगा CS ANOOP JAIN, मैं वहां पे शीट शेयर कर दूंगा, आप जाके देख लीजिएगा। मेरी बात समझ में आ रही है? लेकिन प्लीज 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 जो मैंने आपके साथ ये टिप्स शेयर करी हैं, इन टिप्स को जरूर फॉलो करें। आप देखिएगा बहुत अच्छी स्कोरिंग आप करेंगे, बहुत शानदार स्कोरिंग आप करेंगे, ये याद रखिएगा। Is it okay? चलिए दोस्तों, बाकी आंसर शीट भी जो मेरे पास है मैं लेकर आऊंगा आपके साथ और बहुत जल्दी उनके ऊपर भी हम लोग आपके साथ चर्चा करेंगे। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही and rest of the thing we discuss in the next class. Thank you so much, God bless you all. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.